हेलो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए घातांक एवं करणी से पार्ट टू है। पार्ट वन हमने पहले ही पढ़ा दिया है, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो अभी जा कर के पार्ट वन देख लीजिए, क्योंकि इसमें भी आपके क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताए गए हैं पार्ट वन में भी, और पार्ट वन में भी आपके टोटल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में आने वाले होते हैं उन्हीं को बताया जाता है, उन्हीं टाइप से क्वेश्चन आपके आते हैं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों से बता देना चाहता हूं कि आपको रोज़ सात बजे सुबह आपकी क्लास आती है मैथ्स की, जो कि चैप्टर वाइज आपका सोल्यूशन है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तो प्लीज़ आप लोग डेली क्लास को ज्वाइन कीजिएगा, जिससे आप लोग को पूरा का पूरा सिलेबस अच्छे से कवर हो सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, जो कि यहाँ पे आप लोगों को दिया गया है। ए की power one upon x is equal to B की power one upon y is equal to C की पावर वन अपान जेड। तो इसे कैसे सॉल्व करना है, इसमें कुछ टर्म्स दिए हुए हैं। B square is equal to A C दिया है, तो हमें निकालना है मान x plus y x plus z का। तो आइए देखते हैं कैसे आपको निकालना है। सबसे पहले तो ये जो भी दिया है इसको आपको मान लेना है के। जैसे ए की पावर वन अपान एक्स दिया है तो आपको ए की power one upon x is equal to B की power one upon y is equal to C की पावर वन अपान जेड, इसको मान लेना है के। अब अगर हम इसे के मानते हैं तो हमारा ए बराबर हो जाएगा के की पावर एक्स, क्योंकि आप जानते हैं अगर किसी की पावर वन अपान एक्स है उसके बराबर अगर हम इसको इसके बराबर कर दें तो हमारा ए बराबर क्या हो जाएगा, के की पावर एक्स हो जाएगा। इसी प्रकार से बी बराबर हो जाएगा सी की पावर सॉरी के की पावर वाई हो जाएगा और सी बराबर हो जाएगा के की पावर z। तो हमारा एक जो है यहाँ पे टर्म्स भी दिया हुआ था b square is equal to A C, तो इसी समीकरण इसे एक मान लेंगे और इसी समीकरण में हम आंसर रख देंगे, इसका मतलब मान रख देंगे जो भी ए बी और सी का मान आया हुआ है। तो अब हम इसे ए और बी सी का मान रखते हैं, तो बी के जगह पे हमें क्या रख देना है, के की पावर वाई, तो के की पावर वाई की पावर होल स्क्वायर हो जाएगा क्योंकि बी का स्क्वायर था, और बराबर हो जाएगा ए। ए का मतलब क्या हुआ, के की पावर एक्स हो गया, और जो है सी का मतलब क्या हुआ, के की पावर जेड हो गया। तो अब हमें यहाँ पे देख पा रहे हैं इसको जो है सॉल्व कर लेंगे, के की पावर टू वाई हो जाएगा is equal to x के की पावर एक्स हो जाएगा और क्रॉस में के की पावर जेड दिया है। अब आपको पता है अगर आधार बराबर है और ये भिन्न भिन्न है घातें तो ये जुड़ जाती हैं आपस में, तो के की power two y is equal to हो जाएगा के की power two y is equal to K की पावर एक्स प्लस जेड हो जाएगा हमारा। तो अगर हमें पता है दोनों पक्षों में अगर जो है आधार समान है तो हमारी घातें भी समान हो जाती हैं, तो two y is equal to x plus z हो जाएगा। इस प्रकार से एक्स प्लस जेड की वैल्यू हमें मालूम हो गई, क्या हो जाएगी, टू आई हो जाएगी। तो आइए देखते हैं ऑप्शन में टू आई कहाँ पे दिया हुआ है। तो ऑप्शन में बी वाला ऑप्शन दिया है टू आई, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। और ये क्वेश्चन 2011 में पूछा भी गया है। मैं आपको बता देना चाहता हूं, कल आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, वो क्वेश्चन का अगर आपने आंसर दिया है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि अगर आप आंसर देते रहते हैं साथ साथ में तो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है आंसर देना।
क्योंकि अगर आप आंसर देते हैं तो आपका लेवल पता चलता है हमको कि आप किस लेवल से तैयारी कर रहे हैं, उसी हिसाब से आपको पढ़ाया जाता है। ये एग्जाम्पल आपको बता दें, ये आपका जो क्वेश्चन था 2014 में भी पूछा गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट था और इसका आपको आंसर बताना था। तो आपने अगर इसका आंसर कमेंट किया होगा तो आपको बहुत बहुत जो है आपको शुक्रिया, क्योंकि आप तो इस वाले क्वेश्चन का आपका जो आंसर था साहब, वो आपका था बी वाला आंसर एकदम करेक्ट था। तो जिन जिन बच्चों का बी वाला आंसर दिया है उनका जो है एकदम करेक्ट है आंसर। तो मैं आपको बता दूं, आपको अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलता हूं। तो अगला क्वेश्चन जो आपका है साहब, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो आप इसे अच्छे तरीके से समझिएगा। ये क्वेश्चन आपका पॉलिटेक्निक entrance exam two two twenty में, ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी टेन में पूछा गया था, यानी 2010 में पूछा गया था। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए इसे देखते हैं आपको क्या करना है। सबसे पहले मैं बता दूं इसमें आपको करना क्या है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पी और पी की पावर x माइनस वाई दिया है, यहाँ पे पी की पावर y माइनस एक्स दिया है, तो इसको आपको सॉल्व करना है। अब हमें इसे पी की पावर x माइनस वाई है तो पी की पावर x माइनस वाई को क्या करेंगे, अलग अलग कर लेंगे, जैसा कि आपको कल बताया भी गया था। तो आइए अलग अलग करके आपको बता देते हैं कैसे हो जाएगा हमारा ये। तो आपको पता है, अगर हम यहाँ पे पहले लिख लेते हैं वन प्लस पी की पावर x था तो पी की पावर x हो जाएगा, इंटू में क्या हो जाएगा, पी की पावर माइनस वाई हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है पी की पावर x माइनस वाई को हम पी की पावर x इंटू में पी की पावर माइनस वाई लिख सकते हैं, क्योंकि इसकी घातें जो है भिन्न भिन्न है और आधार सेम है, तो जुड़ जाएंगी तो हमारा वही आ जाएगा। तो और इसी तरीके से दूसरा वाला भी पार्ट हम कर लेते हैं, वन प्लस पी की पावर y इंटू में हो जाएगा पी की पावर माइनस में एक्स। तो ये हमारा सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, पी की पावर माइनस वाई को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, पी की पावर माइनस वाई और पी की पावर माइनस एक्स हो चाहे जो हो, उसे हम वन अपान पी की पावर वाई या पी की पावर एक्स लिख सकते हैं, ये आपको पता है। तो अब हम इसमें यही जो है रूल लगा देंगे तो हमें क्या हो जाएगा, हमारा क्या मिल जाएगा यहाँ पे वन अपान वन प्लस हो जाएगा पी की पावर एक्स अपान पी की पावर वाई हो जाएगा, क्योंकि माइनस वाई था तो नीचे ले आए तो प्लस में वाई हो गया, और प्लस में one upon one plus P की पावर वाई है और नीचे जाएगा तो पी की पावर एक्स नीचे चला जाएगा। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसमें हम नीचे जो है जोड़ देंगे यहाँ पे एलसीएम लेकर के, तो हमारा क्या हो जाएगा, पी की पावर वाई का यहाँ से गुणा हो जाएगा और वन का यहाँ से हो जाएगा, और नीचे में हमारा पी की पावर वाई तो हो जाएगा वो हमारा लासा हो जाएगा। यहाँ भी उसी प्रकार से हो जाएगा आपका। और जो है तो आइए हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, वन अपान हो जाएगा पी की पावर वाई प्लस पी की पावर एक्स हो जाएगा, अपान में हो जाएगा पी की पावर वाई, और यहाँ पे भी हो जाएगा वन अपान पी की पावर एक्स प्लस पी की पावर वाई अपान में हो जाएगा पी की पावर एक्स। अब हमें पता है ए अपान बी अपान सी के फार्मूले में लिखा है, तो हमारा ये ए जो है सी ऊपर चला जाता है, यहाँ भी ऐसे ऊपर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा हमारा, हो जाएगा पी की पावर वाई अपान पी की पावर वाई प्लस एक्स में p की पावर x हो जाएगा और प्लस में यहाँ हो जाएगा p की पावर x अपान p की पावर एक्स प्लस वाई। अब आपको पता है p की पावर x plus Y यहाँ भी है, p की पावर x plus Y यहाँ भी है, तो यहाँ पर भी आपको जो है लासा लगा देना है। और लासा जब लगाएंगे तो हमारा जब नीचे दोनों समान है तो हमारा जो है ऊपर भी आ जाएगा इसी प्रकार से। अब आपको पता है ऊपर नीचे दोनों समान आ रहा है तो कट जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। आइए देखते हैं ऑप्शन में आंसर कहाँ दिया हुआ है। तो answer number option number A जो दिया है ये आपका एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ, आपको यहाँ पे डेली जो है सात बजे ए एम पे आपकी क्लास आती है मैथ्स की, चैप्टर वाइज सोल्यूशन दिया जाता है। तो आप वहाँ पर डेली जो है सात बजे की क्लास ज़रूर अटेंड कर दी किया कीजिए। तो आपको मैं बता दूं यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो आपके लिए है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये दिया हुआ है इक्यासी की पावर छः और उसकी पावर में एक बटे चौबीस। अब इसे हम क्या लिख सकते हैं, इक्यासी की पावर छः है तो अब इसे हमें पावर में करना है। पावर में कैसे करेंगे साहब, आइए देखते हैं। तो आपको पता है साहब, हम अगर तीन की घातों में लिखें तो तीन की घातों में अगर हम तीन को चार बार मल्टीप्लाई करते हैं यानी गुणा करते हैं, तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस या इक्यासी हो जाता है। तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर चार बराबर इक्यासी लिख सकते हैं। तो अब हम इक्यासी के जगह पे क्या लिख देंगे, तीन की पावर चार लिख देंगे। तो आइए देखते हैं कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पे बड़ा वाला ब्रैकेट है, फिर ये वाला ब्रैकेट है और तीन की पावर हम चार लिख देंगे। तीन की पावर चार लिखने के बाद ऊपर में छः लिख देंगे और इसकी बटे में पूरा हम लिख देंगे कितना, एक बटा चौबीस जो कि दिया हुआ है। तो अब हमें पता है तीन की पावर चार और ये है तो इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा, गुणा हो जाएगा पावर में, तो हमारा क्या हो जाएगा, तीन की पावर चार गुणे छः हो जाएगा। और यहाँ गुणे में क्या हो जाएगा, तो चूंकि यहाँ पे ऊपर एक बटे चौबीस था तो एक बटे चौबीस हो जाएगा। आपको पता है छः चौके चौबीस होता है तो छः चौके चौबीस से कट जाएगा, आंसर हमारा क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो आपको मैं बता दूँ थ्री कहाँ पे है, थ्री डी वाला ऑप्शन आ रहा है तो डी वाला ऑप्शन हमारा एकदम से करेक्ट हो जाएगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ आपको टाइम का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, जितना जल्दी हो सके, जितने शॉर्ट ट्रिक से आपका हो सके उतने शॉर्ट ट्रिक से आपको जो है क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन आपके सामने, तो साहब आपके सामने ये क्वेश्चन जो कि पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2010 में पूछा गया था, ये भी क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन आपके सामने कौन सा ये जो दिया हुआ है इसको कैसे सॉल्व करना है। आपको इसे सॉल्व करने के लिए मैं बता दूं साहब, आपको क्या करना होगा, यहाँ पे मैंने एक फार्मूला भी बताया था, पहले भी आपको बताया था, वही फार्मूला यहाँ पे यूज़ होने वाला है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो आइए देखते हैं आप में आपको इसमें करना क्या है। सबसे पहले सबसे पहले तो पावर में आपको ये जो, जो दो पावरें दी हुई हैं इसको जो है दो की पावर तीन के रूप में लिखना है। दो की पावर तीन क्या होता है, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाता है। फिर जब आठ आ जाएगा तो हमारे पास क्या बच जाएगा, यहाँ दो की पावर तीन निकल जाएगा तो तीन की पावर जो है आठ आ जाएगा। अब तीन की पावर आठ की वैल्यू आपको निकाल लेनी है और उसे जो है दो की पावर में लिख देनी है, जो भी आपकी तीन की पावर आठ वैल्यू आएगी। और यहाँ वाले पार्ट में आपका क्या हो जाएगा, इस वाले पार्ट में, इस वाले पार्ट में पहले तो आपका तीन से दो से गुणा हो जाएगा, तीन दूनी छः, और छः का फिर तीन से गुणा हो जाएगा तो तीन गुणे छः हो जाएगा, कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा पावर, जो कि दो की पावर में आ जाएगा। तो आइए देखते हैं, अब इसमें हम सॉल्व करके आपको दिखा देते हैं साहब।
तो सॉल्व जैसे ही करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, पहले तो हो जाएगा दो की पावर तीन, और हमें यहाँ पे पता है ऊपर क्या दिया हुआ है, दो की पावर तीन दिया हुआ है। तो दो की पावर तीन और उसकी पावर दो की पावर तीन है तो आठ हो जाएगा, जैसा कि हमने अभी बताया दो की पावर तीन बराबर आठ हो जाता है, तो ये हमारा हो जाएगा। और यहाँ पे बराबर में क्या हो जाएगा आपका, तो यहाँ पे आपका दो की पावर तीन की पावर आठ हो गया, और भागे दिया हुआ है तो भागे लगा लेंगे यहाँ पे, और कितना लिख देंगे, दो की पावर जो कि तीन दिया था और इसकी जो है पावर छः हो जाएगा, जो कि दो की पावर जो है दो इंटू तीन था तो दो तीन छः हो जाता है, जो हम यहाँ पे लिख देते हैं। अब इसे हम आगे सॉल्व करेंगे। तीन की पावर आठ की वैल्यू क्या होती है, तो तीन की पावर आठ की वैल्यू आपकी होती है पैंसठ इकसठ, तो दो की पावर पैंसठ इकसठ हो जाएगी तीन की पावर आठ, और इसको भागे में लिखेंगे तो भागे को आप गुणा में गुणे में कर सकते हैं और एक एक बटे में लिख सकते हैं। एक बटा कितना हो जाएगा, छः त्रिक अट्ठारह, दो की पावर अट्ठारह हो जाएगा, दो की पावर अट्ठारह ऊपर जाएगा माइनस में हो जाएगा, तो हमें क्या हो जाएगा हमारे यहाँ पे देखते हैं दो की पावर पैंसठ इकसठ और गुणे में दो की पावर माइनस अट्ठारह। अब यहाँ पे घाते जो है आधार समान है, घाते भिन्न भिन्न है, जुड़ जाएंगी, क्योंकि यहाँ पे माइनस का निशान लगा हुआ है तो इसमें से ये घट जाएगा। तो दो की पावर पैंसठ इकसठ और माइनस में अट्ठारह, अगर हम दो की पावर पैंसठ इकसठ में से माइनस अट्ठारह कर देंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, सी वाला आंसर आ जाएगा दो की पावर पैंसठ तिरालीस, जो कि हमारा एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आपको इसी तरीके से जल्दी जल्दी से क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं और जितना टाइम आप कम लगाएंगे उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कौन सा दिया हुआ है। तो अगला क्वेश्चन आपको यक्स की वैल्यू फाइंड करनी है और क्वेश्चन दिया हुआ है ये आपका, ये भी जो है दो हज़ार दो हज़ार जो है दो हज़ार दो या एक में आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको इसमें सारे के सारे दिए जा रहे हैं। तो आपको एक भी सीरीज जो है छोड़नी नहीं है, आपको एक भी लेक्चर छोड़ना नहीं है, सारे के सारे लेक्चर याद रखिएगा सात ए एम पर आते हैं। तो जैसे ही आपको सात ए एम हो जाए आप सबसे पहले चैनल को चेक कीजिए कि कोई नोटिफिकेशन तो नहीं है आपके लिए। नोटिफिकेशन में आपको मिलेगा मैथ्स का लेक्चर जो कि सात बजे पर डे दिया जाता है। तो इस प्रकार से आप मैथ्स के लेक्चर पर डे लेते रहिएगा। और आपको बता दूं यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन, तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको इसमें क्या करना होगा, तो हम सबसे पहले इसे आपको पता है यहाँ पे दिया हुआ है क्या, तीन सौ तिरालीस बटे सत्ताईस दिया हुआ है, यहाँ पे तीन बटे सात दिया है। आपको पता है सबसे पहले क्या करना है, जब तीन बटे सात आपको दिख रहा है तो आपको इसको तीन बट तीन और सात के रूप में बदलना है। अगर हम इसे तीन और सात के रूप में बदलें तो क्या हो जाएगा, अगर हम सात को तीन बार गुणा करते हैं मेरे दोस्त तो क्या हो जाता है, इसकी वैल्यू सात सत्ता उनचास, उनचास सत्ते कितना हो जाता है, तीन सौ तिरालीस हो जाता है। और अगर हम तीन को तीन बार जो है गुणा करें, तीन गुणे तीन गुणे तीन, तो हमारा क्या हो जाता है, तीन त्रिका नौ, नौ त्रिक सत्ताईस हो जाता है। तो आपको अब पता लग गया होगा हम इसको तीन सौ तिरालीस को क्या लिख सकते हैं, तीन सौ तिरालीस को सात की पावर तीन लिख सकते हैं, सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस को तीन की पावर तीन लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको तीन और सात के रूप में लिख लेना है।
जब हम इसे तीन और सात के पावर में लिख लेंगे तो आइए देखते हैं क्या हो जाएगा। आपको पता है रूट है तो रूट ऐसे ही लिखे रहेंगे, तीन बटे सात की पावर एक्स प्लस वन हो जाएगा पावर में। अब हम इस आगे अगर लिखें तो इसे हम सात बटे तीन की पावर क्या लिख सकते हैं मेरे दोस्त, इसे पावर में तीन लिख सकते हैं। अब आपको पता है यहाँ पे सात तीन बटे सात है, यहाँ पे सात बटे तीन है, इसे हम उल्टा कर लेते हैं अगर, तो ये पावर क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। तो आइए देखते हैं, उल्टा करके देख लेते हैं। तो अगर हम इसे उल्टा कर लेते हैं तो रूट में हो जाएगा तीन बटे सात और इसकी पावर क्या है, एक्स प्लस वन है, एक्स प्लस वन है। इधर हम क्या कर देंगे, इधर इधर भी हम तीन बटे सात कर देंगे, क्योंकि पावर में सात बटे तीन की पावर तीन था तो यहाँ पे माइनस में तीन आ जाएगा। रूट हटाना है तो रूट हटाने के लिए दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, वर्ग कर देंगे तो हमारा ये रूट जो है कैंसिल हो जाएगा और इधर हमारा ये गुणा हो जाएगा इसमें, तो हमारा क्या बच जाएगा, इधर इधर हमारा बच जाएगा। आइए देखते हैं मेरे दोस्त क्या बच जाएगा आपका। <clears throat> इधर बच जाएगा तीन बटे सात और इसकी power a x plus one हो जाएगा और इधर हमारा क्या बच जाएगा, इधर हो जाएगा तीन बटे सात की पावर माइनस में छः हो जाएगा। आपको पता है घाते आधार समान है, तो जब हमारा आधार समान है तो हमारी घातें भी क्या हो जाएंगी, समान हो जाएंगी। तो x प्लस वन बराबर क्या आ जाएगा, माइनस में छः आ जाएगा। तो अगर हम यक्स की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस में छः और इसको इधर लेकर जाएंगे तो माइनस में वन हो जाएगा, एक्स की वैल्यू हमारा माइनस में सात प्राप्त हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। माइनस सात आपका कहाँ आ रहा है, तो माइनस सात यहाँ पे आ रहा है, तो ये आपका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आपको मैं बता दूं, एक आपके लिए टास्क है आज के लिए, ये क्वेश्चन आपको टास्क के रूप में करना है। आपको इसका आंसर जो है एक्स वाई की वैल्यू निकाल के हमें कमेंट में बताना है इसका आंसर आपका कौन सा होगा, तो आप इसे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। एक अगला क्वेश्चन आपके लिए देख लेते हैं। आपके लिए जो अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देख सकते हैं आपका थ्री की पावर एक्स प्लस फाइव है, सत्ताईस की power two x minus five है, एक्स की वैल्यू निकालनी है। आपको पता है जैसे ही यहाँ पे आपको थ्री की पावर में दिखा, आपको यहाँ पे सत्ताईस की पावर है, आपको दिमाग लगाना है और आपको कर देना है इसे भी तीन की घाते में। आपको पता है सत्ताईस को अभी बताए थे क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर तीन लिख सकते हैं, क्योंकि तीन की पावर तीन आएगा तो सत्ताईस आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम सत्ताईस को तीन की पावर तीन में लिखेंगे तो हमारी ये भी पावर तीन हो जाएगी, ये भी पावर में तीन की पावर में हो जाएगी। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे तीन की पावर एक्स प्लस पाँच बराबर हो जाएगा तीन की पावर तीन और इसकी जो पावर आएगी ये तो सत्ताईस हो गया पूरा वैल्यू और इसकी power two x minus five हो जाएगा। अब हम इसे गुणा कर देंगे क्योंकि आप जानते हैं घातें गुणा हो जाती हैं आपस में, तो आपको क्या हो जाएगा, ये वैल्यू आपकी प्राप्त हो जाएगी थ्री की power x plus five is equal to three की पावर टू एक्स को तीन से गुणा करेंगे तो सिक्स एक्स हो जाएगा। और आपको पता है यहाँ पे ऊपर क्या लिखा हुआ था, टू एक्स माइनस फाइव था तो थ्री की पावर में टू एक्स माइनस फाइव से जो है टू एक्स माइनस फाइव में थ्री से आपको गुणा कर देना है। तो टू एक्स माइनस फाइव में थ्री से गुणा करेंगे तो यहाँ पे तीन पच्चे पंद्रह हो जाएगा। आपको पता है आधार फिर से समान आ गया, घातें भिन्न भिन्न आ गई। तो जब आधार समान है तो घातें बराबर में हो जाएंगी आपस में, क्योंकि आपको पता है ये फार्मूला होता है। तो जब हमारी घातें बराबर हो जाएंगी तो x plus five is equal to क्या हो जाएगा हमारा, सिक्स यक्स माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। अब सिक्स यक्स में यक्स को इधर लेकर के जाएंगे, जो है हमारा प्लस है तो माइनस हो जाएगा, इसको इधर लेकर के जाएंगे माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो सिक्स यक्स माइनस यक्स हो जाएगा और पंद्रह प्लस पाँच हो जाएगा। अब सिक्स में से पाँच जाएगा, सिक्स में से यक्स जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच यक्स बचेगा, बराबर में पंद्रह पाँच बीस हो जाएगा। यक्स बराबर क्या हो जाएगा, बीस बटे पाँच हो जाएगा, पाँच से बीस कट जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, चार। तो आइए देखते हैं आंसर कहाँ दिया है साहब। तो आपका आंसर दिया हुआ है ए वाला, तो ये ए वाला आपका आंसर एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो आज की वीडियो, आज की वीडियो यहीं तक। और आप रेगुलर सात बजे ए एम पे आपकी क्लास आती है, तो सात बजे आपको क्लास देखनी है और एक भी क्लास मिस नहीं करनी है। अगर आप एक भी क्लास मिस करते हैं तो आपको कुछ ज़्यादा ही नुकसान होने वाला है, क्योंकि आपको इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ साथ पूरा का पूरा जो है सिलेबस आपको बताया जाएगा। इंपॉर्टेंट तो पढ़ाया ही जाएगा, लेकिन सिलेबस पूरा का पूरा आपका कवर कराया जाएगा। और आपको यहाँ पे मैं बता दूँ कि आपको एक भी क्लास छोड़ना नहीं है। इस वीडियो को सबसे पहले तो आप लाइक कर दीजिए, लाइक करने के बाद सभी अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे सभी लोग स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट जुड़ सकें और पूरी की पूरी क्लास अच्छे तरीके से ले सकें। आपको अच्छे से जो है नोट्स भी अपनी प्रिपेयर कर लेनी है, जिससे आपको नोट्स जैसे तैयार कर लेंगे तो आपको जो है आगे जब एग्ज़ाम के टाइम में आपको पढ़ना आसान हो जाएगा। तो आपको नोट्स बनाते चलना है और इस वीडियो को सबसे पहले शेयर कर दीजिए और आपको जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर आपको कमेंट में बताना बहुत ही ज़रूरी है। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत मेरे प्यारे स्टूडेंट्स। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रहिएगा, जितना ज़्यादा आपका सपोर्ट रहेगा उतना ज़्यादा हमको पढ़ाने में मोटिवेट होंगे और आपके लिए उतने ही ज़्यादा क्वेश्चंस जो है कराने का प्रयास करेंगे। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद जय भारत।